Welcome back to my channel. हमारे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है और आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग भी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूँ। आज हम बात करने वाले हैं जो ये सब डिवाइस हैं इसके बारे में और sensor के बारे में और रीड स्विच और ये सब जो प्लांट में लगते हैं और कहाँ पे लगते हैं और किस जगह ये लगाए जा सकते हैं और किस लिए लगाए जाते हैं। Limit switch, proximity sensor, proxy switch ये भी sensor ही है और दूसरा है रीड स्विच, एक है माइक्रो स्विच। तो ये जो स्विच हैं ये इसका यूज किस प्रकार से होता है और कहाँ पे लगता है और ये इनके वर्किंग किस प्रकार से होती है। तो जो लिमिट स्विच है यहाँ पे अभी सबको साइड करते हैं, एक की बात करते हैं। ये जो लिमिट स्विच है तो ये लिमिट स्विच का स्किप के टॉप पोजीशन पे इस्तेमाल होता है और यदि सी पी थर्टी प्लांट है या और कहीं है तो इसको देखिए सबका तो एक तरह से स्विचिंग का काम है और बस ना थोड़ा सा सबकी टेक्नोलॉजी अलग अलग है, सिस्टम सबके अलग है। तो इसका अब हमको ये किस जगह पे लगाना है तो वहाँ पे हमको कंडीशन क्या है। अभी मान लीजिए हमको इस डिवाइस को उस जगह लगाना है जहाँ पे इसको टच होते ही सिस्टम ऑफ हो जाए, तो इसमें चार पॉइंट होते हैं। तो इसके लिए एक वीडियो अलग से बना हुआ है, आप नहीं देखें तो देख लीजिएगा। तो इसके लिए हमको उस पर अभी यहाँ पे जिस पे बीप बजेगी, यानी दो पॉइंट इसके अंदर हैं कैप के अंदर, तो जिस पे बीप बजेगी हम उस पे यदि हम पहले से वायर को जोड़ लेंगे तो जैसे यानी वो सप्लाई कंटिन्यू रहेगा और जैसे ही सर्किट पूरा रहेगा, जैसे ही यहाँ से ये घूमेगा सर्किट जो है कट जाएगा, यानी जो भी मोटर चल रही होगी ऑफ हो जाएगी, जो भी पैनल ऑन होगा वो ऑफ हो जाएगा। इसका वहाँ पे यूज होता है और इसी चीज़ का यूज जहाँ पे Batching Plant है सब जगह इसी चीज़ का यूज होता है। लेकिन आप तो सोचते हैं कि कहीं पे हमको लगा दें कि जब तक ये इस तरह से रहे तब तक मोटर चलती रहे या सिस्टम ऑन रहे, जैसे ये स्टेट हो जाए यानी अपनी नॉर्मल पोजीशन पे आ जाए तो ऑफ हो जाए। तो इसके अंदर जो दूसरा पॉइंट होता है यानी जो दो दो चार पॉइंट होते हैं तो आपको कनेक्शन उस पर करना है जहाँ पे सीटी नहीं देता, यानी मल्टीमीटर से चेक करने पे बिल नहीं आती। इसका ये वही वर्किंग है और ये भी स्विचिंग का काम करता है। और जो दूसरा डिवाइस ये है हमारे पास, ये प्रॉक्सी स्विच है जो कि पैनोमेटिक सिलेंडर बटरफ्लाई वाल को कंट्रोल के लिए लगता है। ये एडजस्टेबल है, इसको हमको कितनी डिस्टेंस पे एडजस्ट करना है, क्लोजिंग पोजीशन में हम एडजस्ट करते हैं। अभी मान लीजिए बटरफ्लाई का वाल जब होता है इस तरह से ओपन हो जाता है और जैसे इस तरह से होता है ये क्लोज पोजीशन पे हो जाता है। तो हमको क्लोज पोजीशन पे जो हमारा सिलेंडर का होता है, जो पैनोमेटिक सिलेंडर के आगे जो पहले बटरफ्लाई को एडजस्ट करने के लिए जो लगी होती थी एलेंकी बोल्ट, अब उसी जगह ये सिस्टम इस्तेमाल होता है। तो ये सिस्टम जब इस्तेमाल होता है तो यहाँ पे काम इसको एडजस्ट करके इसके आगे जो जो सिलेंडर का जो पिस्टन की जब रॉड आएगी इसके सामने एक उचित डिस्टेंस पे हमको सेट करना है। जब गेट क्लोज रहे उस कंडीशन में, जब यहाँ पे लाइट जल जाएगी उस कंडीशन में हमको ये गेट क्लोज मिलना चाहिए। अब ऐसा ना हो कि गेट हल्का टेपर हो, जैसे जीरो जीरो ना हो कि हल्का टेपर भी है तो हमने उसको सेट कर दिया तो ये टेपर पे ही चल जाएगा, यानी इसको इंडिकेशन मिल जाएगा और स्क्रू कन्वेयर स्टार्ट हो जाएगा या पानी लेना स्टार्ट हो जाएगा। वैसे कंडीशन में क्या है, इधर से पानी लेगा या सीमेंट लेगा और उधर मिक्सर में डिस्चार्ज हो जाएगा।
इसको हमेशा ज़ीरो ज़ीरो पे सेट करना है कि ज़ीरो से भी हल्का टेपर हो तो ये ऑफ़ हो जाए, यानी इसका इंडिकेशन ना मिले हमें। तो ऐसे में जो भी नुकसान होने से बचेगा। और इसकी जो केबल होती है, इस तरह की केबल होती है और इसकी कनेक्टिविटी होती है यहाँ पे। इसमें जो चार पॉइंट के हैं, हो सकता है आपको कभी दो पॉइंट के भी मिल जाए, क्योंकि हमको इसमें से चार पॉइंट यूज नहीं करना होता है। इसमें हमारे यूज के दो पॉइंट हैं, सिर्फ ये ब्लैक और ब्राउन दो ही वायर यूज होते हैं। तो सेम प्रोसेस हो जाता है इसमें भी लिमिट स्विच के जैसा, जैसे हमने आपको बताया कि उसमें हमको कौन सा प्रोसेस लेना है। तो जो भी हम अभी प्लांट में sensor इस्तेमाल करते हैं, जो भी इंस्ट्रूमेंट, तो आ, sensor या लिमिट स्विच, तो उसके यही है कि जब उसके सामने कोई लिमिट स्विच का है, जब उसके सामने कोई टच करेगा तो ऑफ हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या होगा कि जब इसके सामने कोई भी आएगा ऑब्जेक्ट, और लोहे का ज़्यादातर ये काम करेगा लोहे पे, तो यहाँ से जैसे आएगा तो ये ऑन हो जाएगा। ऑन होने का मतलब जो सप्लाई है कंटिन्यूटी प्लांट के पास पहुँचेगा, पीएलसी के पास, कि सब कुछ ओके, गेट क्लोज है। लेकिन लिमिट स्विच में क्या है, जैसे इसके पास कोई ऑब्जेक्ट पहुंचेगा यानी सप्लाई ब्रेक होगी, ये बंद हो जाएगा। जब तक ये स्टेट है तो इसकी सप्लाई कंटिन्यू रहेगी। तो Batching plant तो इस प्रकार से इसकी वर्किंग रहती है। और इसमें जब भी आप बैठाएंगे इसको, तो इसमें एक चीज़ ज़रूर ध्यान दीजिएगा, इसके जो ये कट बने हुए हैं, इसमें जो कट बने हैं, तो इस कट से और इसमें भी ग्रुप बना हुआ है, उसी पॉइंट पे ये बैठेगा। गलत जगह बैठाएंगे तो इसकी पिनें टूट जाएंगी और इस तरह से। और जब भी आप यहाँ पे गेट क्लोज होगा उस कंडीशन में लाइट आएगी और बस सिर्फ इसका इतना ही इस्तेमाल। और यहाँ पे इंडिकेशन मिलता है, जब हम इसके पास कोई लोहे की ऑब्जेक्ट आती है तब यहाँ पे इंडिकेशन आता है और ये स्किप के ट्रैक में लगता है। और सी पी थर्टी है तो चार इस्तेमाल होते हैं sensor, यदि और दूसरा प्लांट है तो ट्रैक में दो ही इस्तेमाल होते हैं, एक बॉटम के लिए एक टॉप के लिए। और जो कि सी पी थर्टी का जो यदि जो 90 डिग्री पे स्किप जाती है वहाँ की बात करें तो वहाँ पे ये एक बॉटम पे लगता है, एक उसके ऊपर लगता है, जिसके बाद इस स्पीड इंक्रीज या डिक्रीज होती है। स्किप उठ रहा है तो इंक्रीज होती है, स्किप डाउन हो रहा है तो डिक्रीज होती है, यानी यहाँ से स्पीड कंट्रोल होता है बॉटम sensor के ऊपर जो sensor है। उसके बाद वैसे ही सेम कंडीशन टॉप पे है, जो टॉप पे भी दो sensor लगते हैं, तो एक डिस्चार्जिंग के लिए होता है, दूसरा वेटिंग के लिए होता है, और वेटिंग वाला स्पीड ही कंट्रोल कर देता है। तो इस तरह से इसका इस्तेमाल होता है। ये 24 वोल्ट डीसी से ऑपरेट होता है और एसी के भी आते हैं, लेकिन प्लांट में अभी डीसी हैं, ये भी डीसी के लिए है। और लिमिट स्विच तो जो हमने आपको बताया था वो एसी डीसी दोनों में ऑपरेट होगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और रीड स्विच है, ये जो
ये जो reed स्विच है ये 6 वोल्ट डीसी से लेके 24 वोल्ट डीसी तक ऑपरेट होता है।
ये मैग्नेटिक sensor है, ये पेनेमेटिक सिलेंडर के ऊपर यूज होता है और ये ये भी डीसी वोल्ट से चलता है। तो इसका ये टू वायर में है, यहाँ पे टू वायर में, क्योंकि यहाँ पे आ, हमको सिर्फ एनओ मिलेगा, यानी ऑन के सिग्नल मिलेंगे। जब ये ऑन होगा उस कंडीशन में इस पर लाइट है तो लाइट जलेगा। और ये तब लगाया गया जैसे पहले क्या होता था, प्लांट में पत्थर आ जाते थे और गेट ओपन रहता था और आगे का प्रोसेस पूरा होकर स्किप चला जाता था। लेकिन एक प्रॉब्लम काफ़ी होने लगा था, इसलिए रीड स्विच का इस्तेमाल किया गया। और यदि आपका गेट बीस एम एम से ऊपर खुल रहा है तो उस कंडीशन में ये आगे के लिए सिग्नल नहीं देगा, गेट ओपन का सिग्नल दिखाएगा। वैसे कंडीशन में आपका जो एक गेट है दूसरा गेट ओपन नहीं होगा जब तक ये क्लोज नहीं होगा। इस तरह से जो सर्किट है काफ़ी अच्छे से वर्किंग में होता है। और जो एक माइक्रो स्विच होता है वो हमारे पास अभी नहीं है, तो अभी आपको पिक्चर के माध्यम से दिखा सकते हैं कि ये माइक्रो स्विच है। और ये स्विच जहाँ पे नहीं इस्तेमाल होता है वहाँ पे माइक्रो स्विच इस्तेमाल होता है। दो में से एक स्विच लगता है, या तो ये लगेगा या तो माइक्रो लगेगा। लेकिन माइक्रो स्विच काफ़ी प्रॉब्लम करता है, ये स्विच काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो जाता है और इसमें कमियां कम निकलती हैं। माइक्रो स्विच में डस्ट की वजह से और बाकी डस्ट पार्टिकल की वजह से काफ़ी प्रॉब्लम होते हैं, उसमें प्रोसेस रिस्पॉन्स अच्छा नहीं मिलता, उसकी लाइफ अच्छी नहीं होती है, क्योंकि अभी प्लांट में जो भी है डस्ट मॉइस्चर ये सब आ ही जाता है। तो इस प्रकार से और माइक्रो स्विच भी 24 वोल्ट से ऑपरेट होता है। और एक तरह से ये भी स्विचिंग का काम में है, ये भी स्विचिंग के काम में है, ये भी स्विचिंग का काम है। तो यहाँ पे देखिए सबके स्विचिंग के काम है और ये तो स्विच ही है, ये भी स्विच ही है। तो इस प्रकार से जो भी sensor हैं तो इस सब के बारे में, तो ये पैनोमेटिक भी यूज होता है, ये स्किप के लिए इस्तेमाल होता है, सी पी थर्टी है तो गेट में भी इस्तेमाल होता है। और जो कि दूसरे जो अभी एम टी प्लांट हैं तो वहाँ पे जो ट्रैक वगैरह में इस्तेमाल होते हैं दो, इसके बाद एक होता है स्लैक फॉल्ट के लिए, यानी वायर रोप कितना लूज है या टाइट है। लेकिन जो वायर रोप के लिए एम वन में एक लगता है, यहाँ पे दो डबल साइड रोप लगती है सी पी थर्टी में, वहाँ वायर रोप के लिए दो ही इस्तेमाल होते हैं। और इसलिए और गेट में दो भी इस्तेमाल होते हैं, डिस्चार्जिंग के लिए तीन भी होते हैं। तो इसलिए जहाँ पे जैसा रिक्वायरमेंट है वैसा इस्तेमाल होता है, वैसे इसकी थोड़ा थोड़ा रिक्वायरमेंट कम होती जा रही है, प्लांट जिस हिसाब से मॉडिफाई हो रहे हैं। और लेकिन इस sensor का इस्तेमाल और रीड स्विच का दो के काफ़ी बढ़ रहे हैं। तो उम्मीद है कि मेरे द्वारा दिया गया इस सब के बारे में जो भी जानकारी है आप लोगों को समझ में आया होगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। धन्यवाद।